आने वाले एपिसोड का फाइनल ट्रेलर आ चुका है, तो फाइनल प्रेडिक्शंस मैं करने जा रहा हूं। तो सब कुछ वहीं से शुरू करेंगे जहां पे खत्म हुआ था। यहां शेख अदाबाली और सुल्तान मसूद भागने में कामयाब हो जाएंगे। ये दोनों इसके बाद यनी शहर की तरफ निकलेंगे, लेकिन रास्ते में ओलफ हमला कर देगा, जिसमें शेख अदाबाली सुल्तान मसूद को भगाने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन खुद पकड़े जाएंगे। फिर इस्माइल हातून को जब पता चलेगा कि मसूद भाग गया तो वो बाला को फंसाने की कोशिश करेंगी शेख अदाबाली की मदद से, ताकि उस्मान से मसूद को वो मांग सके। बाला को इवेंचुअली पकड़ लेंगी। उसके बाद उस्मान बाला को बचाने की कोशिश करेगा, टनल खोदेगा, कैसल के अंदर भी पहुंच जाएगा, लेकिन इस्माइल को ये सब पता होगा। और फिर इस सीन में कुछ बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। हो सकता है यहाँ पे इस्माइल हातून उस्मान बे को कुछ टाइम दे मसूद को लौटाने के लिए। सीरीज काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गई है और अगला एपिसोड बहुत ज़बरदस्त होगा। सुल्तान मसूद मरने वाले नहीं हैं। सुल्तान अलाउद्दीन का इन्वॉल्वमेंट देखना है कितना खतरनाक होगा। अब बंदा अगर इतने दूर से आ रहा है तो कुछ ना कुछ करना चाहिए उसको। वैसे एक बात साफ है कि मसूद सुल्तान बन जाएंगे और अलाउद्दीन को हटा दिया जाएगा। सीजन फोर के बारह एपिसोड हो चुके हैं और Rating अभी तक दस तक पहुंच नहीं पाई है, जहां पिछला सीजन तेरह चौदह तक पहुंच गया था, लेकिन इस सीजन का अभी तक Rating वाले डिपार्टमेंट में तो बुरा हाल है। वैसे वेडनेसडे को उस्मान फर्स्ट पोजीशन पे है ही और टर्की के टॉप हाईएस्ट रेटेड सीरीजेस में से भी एक है, लेकिन अपने रिकॉर्ड को तोड़ने में हालत ख़राब है। इसके कुछ रीजंस हैं, जिनमें से एक रीज़न है इंगिन आल्तान की चोप एडम सीरीज, जो उस्मान को Rating के मामले में पीछे तो नहीं कर पाएगी, लेकिन नुकसान थोड़ा बहुत किया है। वैसे ऐसा लग रहा है कि अगले एपिसोड में उस्मान दस का आंकड़ा पार कर लेगा। Rating के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आपकी क्या प्रिडिक्शंस हैं अगले एपिसोड को लेकर। मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में। Thank you for watching.